नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टिमेट नॉलेज पर दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मेश राशी के बारे में और जानेंगे कि यदि मेश राशी के लोग आपस में एक दूसरे के साथ विवाह करना चाते हैं तो उनका वैवाहिक जीवन कैसा होता है और विवाह के उपरांथ उन्हें अपने जीवन में कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है तो आए बिना किसी देरी के सुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं मेश राशी के लोगों के वैवाहिक संबंद के वारे में दोस्तों यदि बात करें रासी चक्र की तो रासी चक्र में मेश रासी पहले स्थान पर मानी जाती है जिसका स्वामिग्रह मंगल होता है दोस्तों आप लोग मेश राशी के जातकों को उनके जीवन में फिल्म के हीरो हिरोईन भी कह सकते हैं जी हाँ दोस्तों मेश राशी के जातक अपने जीबन में प्रेम संबंदों को ले करके काफी जुनूनी माने जाते हैं मेश राशी के जातक कभी भी अपने जीबन में अपनी प्रेम संबंदी भावनाओं को अपने दिल में छुपा करके नहीं रखते यदि मेस राशी के जातकों को उनके जीवन में किसी से प्यार होता है तो मेस राशी के जातक अपनी भावनाओं को उस वैक्ति के सामने जा करके कह देते हैं हाला कि कुछ समय के उपरांद इन राशी के लोगों को अपने प्यार पर पच्चतावा भी होता है दोस्तों यदी बात करें मेस और मेस राशी के लोगों के वेवाहिक संबंद के बारे में तो जोतिष विज्ञान के अनुसर ऐसा माना जाता है कि यदि मेश राशी के जातक अपने जीवन में मेश राशी के जातकों से ही विवा करते हैं तो उनका जीवन अपने आप में बहुत अच्छा भी हो सकता है और हो सकता है कि उनका वैवाहिक जीवन मिला जुला हो इसका मुख्य कारण यही होता है कि ये दोनों ही लोग अपने जीवन में समान गुन और वैभार के होते हैं यदि मेसराशी के जातक अपने जीवन में मेसराशी के जातकों से विवा संबंद बनाते हैं तो इनके विवाहिक संबंद सुरू के दो तिन वर्ष बहुत अच्छे बीटते हैं क्योंकि ये दोनों ही लोग अपने जीवन में प्यार के प्रती बहुत जुनूनी माने जाते हैं लेकिन विवाह के दो तिन वर्ष के उपरांत इन दोनों लोगों का जीवन अपने जीवन में सामानने होने लगता है इसका मुख्य कारण यही होता है कि दोनों ही लोग अपने जीवन में समान गुन और वैभार के होते हैं दोनों ही लोग अपने जीवन में अपने जीवन साथी को अपने अधीन रखना चाहते हैं और सबसे मुख्यवात ये होती है कि दोनों ही लोग मेस राशी के हैं जिस कारण से इन दोनों लोगों का सवभाव या यूं कहें कि इनकी भावनाएं बहुत जड़ी बदलती रहती हैं मेस राशी के जातकों को उनके जीवन में मूडी भी कहा जाता है मेस राशी के जातकों का मूड उनके जीवन में बहुत जल्दी चेंज होता है मेश राशी के जातक अपने जीवन में किसी भी संबंध या रिष्टे से बहुत जल्दी उप जाते हैं हाला कि मेश राशी के जातकों को उनके जीवन में नीजी संबंधों को लेकर के काफी इमांदार और वफादार भी माना जाता है लेकिन इनका स्वभाव कभी-कभी इनके रिष्टे के बीच भी आ सकता है मेश राशी के पुरुस और मेश राशी की महिलाएं दोनों ही लोग अपने जीवन में आकरामक माने जाते हैं और इसका मुख्य कारण इन दोनों लोगों का तत्व होता है मेश राशी का तत्व अगनी होता है जिस कारण से ये दोनों लोग अपने जीवन में आकरामक या यूं कहें कि गुस्टेल सोभाब के भी माने जाते हैं दोनों ही लोगों में अपने जीवन में एक खोबी पाई जाती है कि दोनों ही लोग अपने जीवन में किसी की गलती को नहीं तो आसानी से माफ करते हैं और नहीं आसानी से भूलते हैं जिस कारण से इन दोनों लोगों के बीच कभी-कभी टकराब की स्थिति बहुत बड़ी ह सकती है इसी लिए समान गुन और वैवार होने के उपरांध भी मेश राशी के जातकों का विवाह मेश राशी के जातकों के साथ अच्छा नहीं माना जाता है कि यदि मेश राशी के जातक अपने जीवन में मेश राशी के जातकों से ही विवाह करते हैं तो उनके जीवन के ल थोड़ी सी उदारता और वैवार परिवर्तन के उपरां दिये दोनों लोग अपने जीवन में एक दूसरे के साथ खुशी-खुशी रह सकते हैं। दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो में कही गई बात आपके जीवन में कितनी सही है और कितनी गलत है। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल